दोस्तों, अगर आप salaried क्लास या pensioners हैं और आप अपना ITR 1 फॉर्म भरना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए काफी हेल्पफुल होने वाली है। जी हां दोस्तों, नमस्कार, ओपी ONLINE SERVICES में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम डिटेल में बताने वाले हैं कि आप ITR फॉर्म किस प्रकार से फिल करेंगे, कौन-कौन सी इंफॉर्मेशन आपके पास होनी चाहिए जिससे आपसे कोई गलती ना हो और बाद में इनकम टैक्स का आपको किसी प्रकार से नोटिस ना आए और एक बार में आपका ITR प्रोसेस हो जाए। तो इसके लिए आपको वीडियो पूरा देखना होगा। और अगर आप फर्स्ट टाइम हमारे चैनल पे आए हैं तो अभी सब्सक्राइब कर ले एंड लेट्स स्टार्ट।
ITR भरने के लिए हम इनकम टैक्स के official portal income tax dot G O V dot in इस वेबसाइट पे आ जाएंगे। देखिए इस प्रकार से होम पेज आपको दिखाई देगा। यहाँ पे आपको लॉगिन करना है। अब यहाँ पे जो लोग पहली बार इस पोर्टल पे आ रहे हैं उनको हम बता दें कि आपका लॉगिन आईडी आपका पैन कार्ड होता है और अगर आप कहीं और से ITR भरवा रहे हैं तो आपके पास पासवर्ड नहीं होगा, तो उस केस में आप अपना पासवर्ड फॉरवर्ड कर लीजिए। तो यहाँ पे हम अपना पैन नंबर डाल देंगे, उसके बाद कंटिन्यू में क्लिक करेंगे। यहाँ पे इसको हमको कंफर्म करना है। उसके बाद यहाँ पे आप अपना पासवर्ड डाल देंगे। अगर आपके पास पासवर्ड नहीं है तो फॉरगॉट पासवर्ड में क्लिक करके आप आधार ओटीपी के माध्यम से रीसेट कर सकते हैं। उसके बाद कंटिन्यू करेंगे। देखिए इस प्रकार से आप लॉगिन हो जाएंगे पोर्टल में। अब यहाँ पे ITR भरने के पहले आपको अपना फॉर्म 26 एएस डाउनलोड कर लेना है। तो उसके लिए ई फाइल के अंदर आप इनकम टैक्स रिटर्न में व्यू फॉर्म 26 एएस का ऑप्शन रहता है, यहाँ पे आप क्लिक कर देंगे और कंफर्म में क्लिक करेंगे। एक न्यू पेज पे आप रिडायरेक्ट हो जाओगे। यहाँ पे आपको I agree करके और प्रोसीड करना है। अब यहाँ पे फॉर्म 26 एएस में आपको क्लिक करना है। उसके बाद आप असेसमेंट ईयर सेलेक्ट कर लेंगे। अभी हमारा 24-25 असेसमेंट ईयर है और यहाँ पे एच टी एम एल सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद व्यू डाउनलोड में क्लिक करना है और एक्सपोर्ट एट पीडीएफ में आप क्लिक करेंगे और इस प्रकार से हम सेव कर लेंगे। अब यहाँ पे हम आपको बता दें कि फॉर्म 26 एएस बहुत ही इम्पोर्टेंट होता है, क्योंकि आपके जो भी डिडक्शन होता है, चाहे आपका एम्प्लॉयर आपके टैक्स काटता है या आपका बैंक काटता है, तो वो पूरा यहाँ पे रिफ्लेक्ट होना चाहिए, तभी आप ITR फाइल करिए, नहीं तो आपको प्रॉब्लम हो जाती है। तो आपको ITR भरने के पहले फॉर्म 26 एएस में अपना इनकम और डिडक्शन दोनों चेक कर लेना चाहिए। अगर हम फॉर्म 26 एएस ओपन करते हैं तो इस प्रकार से देखिए, इधर जो आपका एम्प्लॉयर या बैंक होगा जो डिडक्ट करता है डिडक्टर का नाम लिखा होगा और इधर उसका टैन नंबर और इधर कितना अमाउंट यहाँ पे आपको मिला है और कितना टैक्स कटा है, पूरा डेट वाइज यहाँ पे इस प्रकार से दिया होता है। और जो भी आपको ब्याज मिलता है, इंटरेस्ट मिलता है, वो भी सारा कुछ यहाँ पे अपडेट हो जाता है। तो यहाँ पे आप अपना पूरा डिटेल एक बार चेक कर लेंगे। उसके बाद ITR हम फाइल करेंगे। ITR file करने के लिए यहाँ पे income tax return के अंदर फाइल income tax return में आपको क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको असेसमेंट ईयर सेलेक्ट करना है, तो आप 24 25 करंट ईयर आप यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद फाइलिंग मोड ऑनलाइन या ऑफलाइन, तो ऑनलाइन हम प्रेफर करेंगे। उसके बाद कंटिन्यू में क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे अगर आप पहले ITR भरे हैं तो वो ड्राफ्ट सेव हो जाता है, उसको आप रिज्यूम कर सकते हैं। अदरवाइज आप यहाँ पे स्टार्ट न्यू फाइलिंग में क्लिक करेंगे। यहाँ पे देखिए आपको तीन ऑप्शन आएगा, इंडिविजुअल, एच यू एफ, अदर्स। तो अगर आप इंडिविजुअल हैं तो फर्स्ट ऑप्शन सेलेक्ट करिए, या आप हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली का ITR भरने जा रहे हैं तो उसके लिए एच यू एफ सेलेक्ट कर सकते हैं। अभी हम एज इंडिविजुअल यहाँ पे सेलेक्ट करके कंटिन्यू करेंगे। उसके बाद यहाँ पे आपको ITR फॉर्म सेलेक्ट करना है। यहाँ पे देखिए फॉर्म एक से लेके चार तक अभी लाइव है, उसके बाद कुछ फॉर्म आने वाले हैं, तो अभी ITR 1 सेलेक्ट कर लेते हैं। Then proceed with ITR 1 में क्लिक कर देंगे। उसके बाद यहाँ पे लेट्स गेट स्टार्टेड में आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पे देखिए हमसे तीन ऑप्शन पूछा जाता है, तो यूजुअली अगर आपकी कोई प्रॉब्लम नहीं है तो फर्स्ट ऑप्शन आपको सेलेक्ट करना है, taxable income is more than basic exemption limit. और अगर आपको कुछ नोटिस वगैरह आया है या आप दूसरे क्राइटेरिया में फॉल करते हैं तो नीचे वाले ऑप्शन आप चूज कर सकते हैं। देन कंटिन्यू में क्लिक करना है। इस प्रकार से आएगा कि आपका जो डेटा है प्रीफिल है, आप इसको ओके कर देंगे और उसके बाद हमको वैलिडेट करना है। अब देखिए यहाँ पे सबसे पहले आपको यहाँ पे ये हमारे टोटल फाइव यहाँ पे स्टेप हैं। ये सैलरीड और pensioners के लिए अगर हम बात करें तो सबसे पहले आपको अपना पर्सनल इंफॉर्मेशन चेक करके और वैलिडेट करना है। तो यहाँ सबसे ऊपर आप अपना नाम, date of birth, Aadhaar number, PAN number, ये सारी चीज एक बार चेक करके वेरीफाई कर लेंगे। या आपके प्रोफाइल से आता है तो अगर कुछ यहाँ पे अपडेट करना है तो आप प्रोफाइल में जाके कर सकते हैं। उसके बाद नीचे आएंगे तो यहाँ पे कॉन्टेक्ट का ऑप्शन दिखाई देगा। यहाँ पे address, mobile number and email ID आपको दिखाई देता है। अगर आपको यहाँ पे कुछ चेंज करना है तो एडिट पे जाके आप यहाँ पे चेंज कर सकते हैं। अभी हमारी पूरी डिटेल प्रॉपर यहाँ पे पहले से फीड है। उसके बाद नीचे आते हैं तो यहाँ पे देखिए आता है कि आपकी जो कैटेगरी है वो कैसी है, आप सेंट्रल गवर्नमेंट के एम्प्लॉय हैं, स्टेट गवर्नमेंट के या pensioners हैं। तो अभी ये सेंट्रल गवर्नमेंट के pensioners हैं तो सी हमने सेलेक्ट कर लिया है। उसके बाद फाइलिंग सेक्शन यहाँ पे आपको दिखाई देगा। तो अगर यहाँ पे हम ड्यू डेट के पहले फाइल कर रहे हैं तो फर्स्ट ऑप्शन सेलेक्ट है। अगर हम ड्यू डेट के बाद फाइल करते हैं तो दूसरे ऑप्शन सेलेक्ट हो जाते हैं। कभी-कभी हमें रिवाइज करना पड़ता है या कंडोनेशन यहाँ पे सबमिट करना पड़ता है, तो उस हिसाब से आपको ऑप्शन सेलेक्ट करना पड़ता है। अगर आपको किसी नोटिस के बिहाफ में फाइल कर रहे हैं तो ये नीचे आपको एक्टिव करके यहाँ पे सेलेक्ट करना होगा। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे दिया हुआ है do you wish to exercise option under section 115 BAC। अब यहाँ पे जो पहले हमारा सिस्टम था, यहाँ पे दो टैक्स रिजीम है, ओल्ड और न्यू। तो जिनको डिडक्शन क्लेम करना है उनको ओल्ड से फाइल करना चाहिए और जिसके पास कुछ भी डिडक्शन नहीं है वो न्यू रिजीम में जा सकते हैं। तो बाय डिफॉल्ट यहाँ पे न्यू रिजीम सेलेक्ट है। अब अगर आपको पुराने सिस्टम से भरना है तो यहाँ पे आपको यस करना है। उसके बाद नीचे आएंगे तो यहाँ पे देखिए बैंक आपका वैलिडेट होना चाहिए। हमने ऑलरेडी वैलिडेट करके यहाँ पे रखा है, वो भी आप प्रोफाइल में जाके और वैलिडेट कर सकते हैं। और जितने भी बैंक आपके हैं वो सारे आप ऐड करके उसको वैलिडेट कर दीजिए। उसके बाद कंफर्म में क्लिक करेंगे अगर आपकी सारी चीज यहाँ पे करेक्ट है। जैसे ही आप कंफर्म करेंगे देखिए फर्स्ट ऑप्शन ग्रीन टिक हो गया और यहाँ पे कंफर्म्ड आ गया। उसके बाद ग्रॉस टोटल इनकम पे यहाँ पे आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पे अगर आपको सैलरी से रिलेटेड कोई एग्जम्पशन है तो आप ऑप्शन सेलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए सारे ऑप्शन हैं और नहीं है तो इसको आप स्किप भी कर सकते हैं या कंटिन्यू में क्लिक करेंगे। तो यहाँ पे देखिए ग्रॉस सैलरी यहाँ पे दस लाख इकतीस हजार एक सौ इकतीस रुपए यहाँ पे दिखाई दे रहा है। उसमें फिफ्टी थाउजेंड का यहाँ पे स्टैंडर्ड डिडक्शन दिखाई दे रहा है। तो जितना भी आपको यहाँ पे सैलरी मिला है वो इस प्रकार से दिखाई देगा। और नीचे आएंगे तो यहाँ पे आपको इंटरेस्ट दिखाई देगा, कितना आपको इंटरेस्ट बैंक के द्वारा दिया गया है। दोनों चीजें यहाँ पे आपको दिखाई देती है। तो यहाँ पे आप टोटल सैलरी को यहाँ पे डाल देंगे जितना भी आपको मिला है उस फाइनेंशियल ईयर में। उसके बाद अगर आपका कुछ हाउस प्रॉपर्टी है, हाउस का इनकम है तो उसको भी आप यहाँ से ऐड कर सकते हैं, नहीं तो इसको आप स्किप कर देंगे। उसके बाद नीचे आप देखेंगे तो यहाँ पे आता है इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेस। तो यहाँ पे आपको यहाँ पे इंटरेस्ट income tax refund का है वो यहाँ पे दिखाई दे रहा है। उसके अलावा यहाँ पे जो इंटरेस्ट इनको मिला है वो दिखाई दे रहा है। तो इस प्रकार से ये टोटल दिखाई देगा। अब उसके बाद अगर आपका कोई एग्जेम्प्ट इनकम है वो आप यहाँ पे ऐड कर सकते हैं, जैसे एग्रीकल्चर का इनकम, और नहीं है तो इसको आप स्किप कर दीजिए। उसके बाद कंफर्म में क्लिक करेंगे। देखिए हमारा इनकम वाला पार्ट भी यहाँ पे कंफर्म्ड हो चुका है, ग्रीन राइट टिक यहाँ पे आ गया है। उसके बाद आते हैं टोटल डिडक्शन में। डिडक्शन में हम आ जाएंगे। यहाँ पे आप देखिए आपको जो जो डिडक्शन क्लेम करने हैं उसको आप यहाँ से यस कर देंगे। चाहे आप डोनेशन किसी पॉलिटिकल पार्टी को दिए हैं या किसी रिसर्च के लिए आपने डोनेशन दिया या मेडिकल एक्सपेंडिचर से रिलेटेड है, जो भी आपके एक्सपेंडिचर हैं यहाँ पे आप यस करके और आप फिल कर दीजिए। साथ में उसका आपके पास प्रूफ होना चाहिए। अगर आप फेक डिडक्शन क्लेम करेंगे तो आपको यहाँ पे नोटिस आ सकता है, तो ये आपको सावधानी से करना है। यहाँ पे इंटरेस्ट के लिए देखिए हमने सेक्शन 80 टी टी बी डाला है। यहाँ पे सीनियर सिटीजन के लिए यहाँ पे 50,000 का बेनिफिट है। उसके बाद यहाँ पे आप कंटिन्यू में क्लिक करेंगे। यहाँ पे देखिए अभी हमारा 2 लाख का डिडक्शन दिखाई दे रहा। अब यहाँ पे सारे डिडक्शन देखने के लिए आप शो ऑल डिडक्शन में क्लिक कर देंगे तो यहाँ पे जितने भी टाइप के डिडक्शन हैं वो सारे यहाँ पे दिखाई देंगे। अभी हमको एक ये 80 डी डी क्लेम करना है क्योंकि ये डिपेंडेंट के लिए उनका मेडिकल एक्सपेंडिचर बियर करते हैं, तो हमने यहाँ पे टिक कर दिया। उसके बाद इसको ऐड में क्लिक करेंगे। अब जो भी यहाँ से हम ऐड करेंगे तो इस प्रकार से आपको सेलेक्ट करना पड़ेगा कि dependent person with sub disability, इसके लिए सर्टिफिकेट बनता है मेडिकल ऑफिसर से, वो आपको बनवाना होगा। उसके बाद टाइप ऑफ डिपेंडेंट, तो यहाँ पे आपका जो भी टाइप होगा वो आप यहाँ पे सेलेक्ट कर देंगे। इस प्रकार से हमने डाल दिया है। उसके बाद ये बाकी डिटेल आप यहाँ पे जो भी डिटेल आपके पास है वो आप यहाँ पे फिल करके और उसको यहाँ से ऐड कर दीजिए। तो इस प्रकार से हम सारे डिडक्शन अपने ऐड कर दिए हैं। देन कंफर्म में क्लिक करना है। यहाँ पे देखिए सारे डिडक्शन कंफर्म हो चुके हैं। इस प्रकार से राइट आ जाएगा। उसके बाद ऑप्शन आता है टैक्स पेड। अब यहाँ पे जो भी आपका टैक्स कटा हुआ है आपके एम्प्लॉयर या बैंक के थ्रू, वो यहाँ पे आपको सारे टैक्स दिखाई देंगे। उसको आप अपने फॉर्म 26 एस पासबुक से आप मैच कर लीजिए कि यहाँ पे सही है या नहीं है। तो यहाँ पे देखिए अगर आपको हम दिखाएं तो यहाँ पे देखिए इनका 49,000 यहाँ पे डिडक्ट हुआ है और साथ में जो बैंक के द्वारा कटा गया है 7415, ये दोनों अमाउंट यहाँ पे रिफ्लेक्ट होने चाहिए। तो यहाँ पे देखिए 7515 तो दिखाई दे रहा बट ये वाला अमाउंट कम है, तो इसको शो डिटेल में जाके और यहाँ पे इसको आप सही कर देंगे। यहाँ पे टिक करेंगे और एडिट में क्लिक करेंगे इस प्रकार से। अब यहाँ पे देखिए जो डिडक्टर है उसका पैन नंबर दिया है, वो आप यहाँ पे देखेंगे तो पैन नंबर आपको मिल जाएगा, इसको आप मैच कर सकते हैं। अब उसके बाद आपको कितना इनकम यहाँ पे रिसीव हुआ है वो यहाँ पे आप देख लीजिए। तो इनको 1031131 इतना अमाउंट मिला है। साथ में जो टैक्स कटा है वो यहाँ पे आपको डाल देना है, दैट इज 59547 इतना इनका डिडक्ट है। यहाँ पे रॉन्ग दिखाई दे रहा था तो इसको हमने करेक्ट कर दिया। आप इसको सेव कर देंगे। उसके बाद यहाँ पे देखिए टोटल टैक्स आपका दिखाई देगा कि कितना आपको यहाँ पे आपने पे किया है, उसको आप कंफर्म करेंगे।
उसके बाद यहाँ पे देखिए टोटल टैक्स लाइबिलिटी आपको दिखाई दे रही है, इसको आप ओपन कर लेंगे एक बार। इस प्रकार से टोटल आपका इनकम प्लस डिडक्शन दिखाई देगा। उसके बाद आपका टोटल इनकम यहाँ पे आ जाएगा डिडक्शन के बाद, और जो भी आपका यहाँ से इनकम टैक्स इस प्रकार से दिखाई देगा, सेस वगैरह मिला के सारी डिटेल यहाँ पे आपको इस प्रकार से आ जाएगी। तो इसको आप कंफर्म करेंगे कि हाँ सही है। तो जब आपके ये पांचों ऑप्शन कंप्लीट हो जाते हैं उसके बाद इस प्रकार से आपको दिखा देगा टैक्स लाइबिलिटी कितनी है, टैक्स कितना आपने पे किया है। उसके बाद प्रोसीड करेंगे। अब जैसे ही प्रोसीड करेंगे तो यहाँ पे आपको रिफंड दिखाई देगा कितना आपको रिफंड यहाँ पे मिलेगा। उसके बाद प्रीव्यू रिटर्न एक बार हम करेंगे। उसके बाद यहाँ पे देखिए इसको आप एक्सेप्ट करेंगे कि आपने जो भी डिटेल दी है वो करेक्ट है, और यहाँ पे प्रोसीड टू वैलिडेशन में आपको क्लिक कर देना है। तो अगर कुछ एरर आएगी तो इस प्रकार से आपको एरर दिखाई देगी। यहाँ पे देखिए फोर यहाँ पे ये दिखाई दे रहा है, इसको हम देखते हैं। यहाँ पे देखिए बाय डिफॉल्ट एक एग्जेम्पशन दिखाई दे रहा है जिसको हमको क्लेम नहीं करना है, तो इसको हम डिलीट कर देंगे, यस। उसके अलावा यहाँ पे ग्रेचुटी भी हमको अभी क्लेम नहीं करना है, इसको भी हम डिलीट कर देंगे। पेंशन हमको क्लेम नहीं करना है, we have deleted. Leave encashment, ये जब आप फर्स्ट टाइम रिटायर होते हैं तो ये सारे आपको अप्लीकेबल होते हैं। अभी ये काफ़ी दिनों से रिटायर हैं तो उनके केस में ये अप्लीकेबल नहीं है, तो हम सेव कर देंगे। अब कंफर्म कर देंगे एक बार और प्रोसीड रिव्यू रिटर्न। अब देखिए जो एरर था उसको हमने सॉल्व कर लिया है। अब देखते हैं प्रोसीड टू वैलिडेशन में क्लिक कर देंगे। देखिए इस प्रकार से वैलिडेशन सक्सेसफुल हो गया, नो एरर फाउंड। उसके बाद प्रोसीड टू वेरिफिकेशन में आपको क्लिक करना है। अब वेरिफिकेशन के लिए यहाँ पे आपको इस प्रकार से ऑप्शन आएगा। आप देखिए ई वेरीफाई लेटर करेंगे, 30 दिन के अंदर आपको यहाँ पे वेरीफाई करना होगा, या आप हार्ड कॉपी वहाँ भेजिए या आप तुरंत अभी वेरीफाई कर दीजिए अपने आधार ओटीपी से। तो अगर आपको ओटीपी नहीं मिलने वाला है अभी तो आप ये वेरीफाई लेटर कर दें, बट आप ध्यान रखिए कि आप इसको मस्ट वेरीफाई करें, अदरवाइज आपके ITR का कोई मतलब नहीं है। और कंटिन्यू में आप क्लिक करके सबमिट कर दें। तो जैसे ही आप सबमिट करेंगे इस प्रकार से आपको मैसेज आ जाएगा कि आपको 30 दिन के अंदर उसको वेरीफाई करना है। और ये देखिए अगर हम व्यू फाइल रिटर्न फॉर्म में जाएंगे तो इस प्रकार से हमारा दिखाई देने लगेगा ITR आपका फाइल हो चुका है और वेरिफिकेशन के लिए पेंडिंग है। तो होप इस प्रकार से आप अपने ITR का फॉर्म आसानी से भर पाएंगे। किसी भी प्रकार की प्रॉब्लम है आप नीचे कमेंट करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।